Hello everyone, today we are going to learn some basic rules of integers. So, let's start with rule number 1. अगर हमारे दोनों नमबर्स पॉजिटिव हैं और हमें उनको मुल्टिप्लाइ करना हैं तो हमारा आंसर भी पॉजिटिव में ही आएगा. For example, 7 x 2 दोनों पॉजिटिव हैं and the answer is पॉजिटिव 14. Rule number 2. अगर हमारे दोनों नमबर्स माइनस में हैं और हमें उनको मुल्टिप्लाइ करना हैं तो हमारा आंसर पॉजिटिव में आएगा. For example, minus 7 x minus 2 is equals to plus 14. Rule number 3. अगर हमारा एक नमबर प्लस का है और दूसरा नमबर माइनस का हैं तो हमेशा हमारा आंसर माइनस में आता है. For example, 7 x minus 2 is equals to minus 14. Rule number 4. अगर हमारे दोनों नमबर्स प्लस के हैं और हमें उनको आड़ करना है तो हमेशा हमारा आंसर प्लस में ही मिलेगा. For example, 7 plus 2 which is equals to 9. Rule number 5. अगर हमारे दोनों नमबर्स प्लस के हैं और हमें उनको सब्ट्राक्ट करना है तो भी हमारा आंसर प्लस में ही आएगा. For example, 7 minus 2 is equals to 5. Rule number 6. अगर हमारे एक नमबर पॉजिटिव है और दूसरा नमबर नेगेटिव है पर नेगेटिव वाले नमबर पॉजिटिव से स्मॉल है तो हमारा आंसर प्लस में आएगा. For example, 7 plus bracket में minus 2 which is equals to 5. और अगर अब हमारे नेगेटिव वाले नमबर पॉजिटिव वाले नमबर से बड़ा होता तो हमारा आंसर माइनस में आता. For example, 7 plus bracket में minus 9 which is equals to minus 2. आप compare कर सकते हैं उपर वाले एक्वेशन में positive का नमबर बड़ा था इसलिए हमारा आंसर पॉजिटिव में आया. नीचे वाले एक्वेशन में negative का नमबर बड़ा है इसलिए हमारा आंसर नेगेटिव में आया. Rule number 7 अगर हमारे दोनों numbers ही minus के हैं और हमें उनको add करना है तो हमारा आंसर भी minus में ही आएगा. For example, minus 2 plus bracket में minus 5 अब हम इस case में bracket open करेंगे पहले plus multiply minus is equals to minus. So, new equation is minus 2 minus 5 which is equals to minus 7. Rule number 8 अगर हमारा एक number minus का है और एक plus का है और हमें उन दोनों को plus करना है और minus वाला नमबर plus से छोटा है तो हमारा answer plus में आएगा. For example, minus 2 plus 5 is equals to 3. और इसी में ही अगर हमारा minus वाला number plus वाले नमबर से बड़ा है तो हमारा answer minus में आएगा. For example, minus 5 plus 4 which is equals to minus 1. यहाँ पर हम दे सकते हैं minus वाला number क्या है? 5 जो की 4 से बड़ा है. Rule number 9 अगर हमारे दोनों ही numbers minus के हैं और हमें उनको subtract करना है तो हमारा answer minus में आएगा. For example, minus 5 minus bracket minus 2 which is equals to minus 3. लेकिन अगर हमारा second वाला number first वाले नमबर से बड़ा है तो हमारा answer plus में आएगा. For example, minus 5 minus bracket minus 8 which is equals to 3. यह इसलिए हुआ क्योंकि जब हमने bracket को open कियां तो minus multiply minus is equals to plus. तो यह हमारी question हो गई. minus 5 plus 8. Thank you everyone. I hope आपको basics integers के समझ आयोंगे. Don't forget to like, share and subscribe my channel.